ओम नमः शिवाय। जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ वट सावित्री व्रत के बारे में सभी जानकारियां शेयर करने जा रही हूं। इस बार वट सावित्री का व्रत कब हम रखेंगे, तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा और वट सावित्री व्रत का सुहागन महिलाओं के जीवन में क्या महत्व है। दोस्तों, वट सावित्री व्रत, देखिए हमारे धर्म में कई ऐसे व्रत हैं जो सुहागन महिलाओं के लिए विशेष महत्व रखते हैं। सुहागन महिलाएं लंबी अपने पति की आयु के लिए, उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए वट सावित्री का व्रत धारण करती हैं। और ऐसा माना जाता है, ऐसा बताया गया है शास्त्रों में कि इस दिन व्रत रखने से सुहागन महिला जो भी हैं उनका दाम्पत्य जीवन हमेशा अच्छा बना रहता है। तो वट सावित्री व्रत देखिए रखा कब जाता है? ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की जो अमावस्या तिथि होती है, इस दिन वट सावित्री व्रत रखा जाता है। बता दें आपको कि ज्येष्ठ मास की अमावस्या के साथ साथ ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा तिथि को भी आधे से ज्यादा राज्यों में वट सावित्री व्रत रखा जाता है। मतलब कि हमारे देश में दो तिथियों में वट सावित्री व्रत रखा जाता है। कई राज्यों में, कई क्षेत्रों में अमावस्या, ज्येष्ठ मास की अमावस्या को हम मनाते हैं वट सावित्री पूजन, और कई राज्यों में पूर्णिमा को मनाते हैं। तो दोनों ही तिथियां मैं आपके साथ और दोनों की पूजा का शुभ मुहूर्त इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूं। अगर आप उत्तर भारत में रहते हैं जो कि ज्यादातर अमावस्या को मनाते हैं, तो आपके लिए भी आपको तिथि और शुभ मुहूर्त पूजा का मिलेगा। और अगर आप दक्षिण भारत में रहते हैं तो आपको यहाँ पर उसकी भी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। देखिए, ज्येष्ठ मास की सबसे पहले जान लेते हैं जो अमावस्या के दिन व्रत करेंगे वो किस दिन करेंगे और पूजन का शुभ मुहूर्त क्या मिलेगा उन्हें। तो ज्येष्ठ मास की अमावस्या की जो तिथि है वो 5 जून 2024 को शाम में सात बजकर चौवन मिनट से शुरू हो रही है, जो अगले दिन 6 जून 2024 को शाम में छह बजकर सात मिनट पर समाप्त होगी। तो ऐसे में उदया तिथि में वट सावित्री, जो vat amavasya का पूजन है, जो भी महिलाएं करती हैं वो 6 जून को व्रत धारण करेंगी। अब जो अमावस्या की तिथि में पूजन का शुभ मुहूर्त होगा वो समय नोट कर लीजिए। पूजा का जो शुभ समय होगा वो शुभ मुहूर्त है सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट से दोपहर के दो बजकर चार मिनट तक। तो इसी शुभ मुहूर्त में आप वट वृक्ष का पूजन करेंगे। सावित्री माता, यमराज, जिस प्रकार से हम विधान के साथ वट सावित्री व्रत में पूजन करते हैं, आपको इसी शुभ मुहूर्त में पूजन करना है। देखिए, महत्व क्या है वट सावित्री पूजन का? हमारे धर्म में कई ऐसी मान्यताएं हैं जिसको लेकर हम व्रत त्योहारों को मनाते हैं, शास्त्रों में वर्णन है। तो जो पौराणिक मान्यता है, आज ही के दिन जो सावित्री थी, सती सावित्री, उन्होंने अपने पति सत्यवान के प्राण की यमराज से रक्षा की थी। उनके प्राण यमराज जब लेकर जा रहे थे तो वो उनके पीछे पीछे गई और अपने पति के प्राण वापस लेकर आई थी। तो इस दिन उनके पति जो सत्यवान है वो एक वट वृक्ष के नीचे ही लेटे हुए थे, वहीं पर उनका उन्होंने शव रखा था। तो इस प्रकार से आज के दिन वट वृक्ष की पूजन की जाती है, यमराज की पूजा की जाती है। सभी सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु, उनके उत्तम स्वास्थ्य के लिए आज के दिन व्रत रखती हैं और विधि विधान से ये पूजन किया जाता है। अब एक और खास मौका होता है आज के दिन, ज्येष्ठ मास की अमावस्या की तिथि को ही शनि जयंती भी मनाई जाती है। इसी दिन शनिदेव का अवतरण हुआ था, उनका जन्मोत्सव मनाया जाता है। तो ये संयोग हमेशा रहता है, जिनके यहाँ अमावस्या की तिथि में वट सावित्री पूजन होता है वो शनि जयंती भी साथ साथ मनाते हैं। तो आज के दिन अब आपको शनि जयंती में शनिदेव की विशेष पूजा आराधना करनी है। इस पर अलग से एक वीडियो मैं शेयर करूंगी, तो उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। देखिए, आज के दिन जो वट सावित्री पूजन की बात कर रही हूँ, जो वट वृक्ष की पूजा की जाती है, ऐसा माना जाता है कि वट वृक्ष में त्रिदेवों का यानी ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों का वास होता है। इसके साथ ही वट की शाखाओं में देवी सावित्री का वास होता है, उनका स्वरूप मानी जाती है। इसीलिए तने में विष्णु, जड़ में ब्रह्मा जी और शाखाओं में शिव जी का वास बताते हुए हम वट सावित्री व्रत के दिन में त्रिदेव का पूजन करते हैं, सावित्री माता का पूजन करते हैं, सत्यवान का पूजन करते हैं और यमराज, जिनसे कि सती सावित्री अपने पति के प्राण लेकर आई थी, उनका भी पूजन करते हैं। अब दोस्तों एक और महत्वपूर्ण समय आप नोट कर लीजिए, जिनके यहाँ ज्येष्ठ पूर्णिमा में वट सावित्री व्रत रखा जाता है। तो पूर्णिमा, ज्येष्ठ मास की जो पूर्णिमा की तिथि है वो 21 जून को सुबह में सात बजकर इकतीस मिनट से शुरू होकर 22 जून को सुबह में छह बजकर सैंतीस मिनट तक है। तो अब ऐसे में 21 जून को वट सावित्री व्रत जो पूर्णिमा की तिथि में रखेंगे वो मनाएंगे। अब उनके लिए जो पूजा का शुभ समय होगा वो शुभ समय होगा सुबह के पांच बजकर चौबीस मिनट से सुबह के दस बजकर अड़तीस मिनट। तो इस प्रकार से आपको वट सावित्री व्रत अगर आप दोनों दिनों में मना रहे हैं तो ये दोनों दिनों के जो तिथि है अमावस्या की, जो पूर्णिमा की ज्येष्ठ मास की और पूजा का शुभ मुहूर्त और क्या महत्व है वट सावित्री व्रत का, ये जानकारियां मैंने इस वीडियो के जरिए आपके साथ शेयर की है।
आगे मेरी कोशिश रहेगी कि मैं संपूर्ण पूजा विधि आपके साथ करके दिखाऊं, शेयर करूं। इसके साथ ही वट सावित्री व्रत में कई ऐसे नियम हैं जिनको सुहागन महिलाओं को, जो भी व्रती होती है, उनको मानना बेहद जरूरी होता है। वो सभी जानकारियां, आज किए जाने वाले उपाय, ये सभी जानकारियां आपको प्राप्त होती रहेंगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए, इस तरह की जानकारियां अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस भी कर दें, ताकि आगे जब मैं ये सभी स्टोरीज आपके साथ शेयर करूं आपको सही समय पर प्राप्त हो सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी, हर हर महादेव।